अपनी बातें गुप्त रखें आवेर मुझे मात जैसा ना करें प्रस्चिक रासी वाले के सारे रहने वाले हैं तो सबसे पहले हम देख लेता हैं मैं 2019 में गरों की इस्टिक केसी रही ताकि उसके अनुजार उनके प्रवाओं को भी अच्छी तरह से चान सके सूर्य पंद्रा मैं तक मैं से उरो लेँ सब्की के पहने रहेंगे उसके बाद पंद्रा मैं से दस रासी में अपके सब्तम पहने रहेंगे मंगग साथ मैं तक बस रासी में आपके सब्तम भाव में रहेंगी, साथ मैं से मिठुन रासी में अश्टम भाव में रहेंगी, बुद्ध तीन मैं तक मिठुन रासी में आपके पंचम भाव में रहेंगी, तीन मैं से छटे भाव में में नेस रासी में दोचर करेंगी, और 18 मईिस से 10 रासी सप्तम हों में को चर करेंगे। बिरुघट्चिक रासी में आपके लगना वहां में रत्री रहते हों को चर करेंगे। और समीधानु रासी में धंभा writes लिएमा readers करेंगे। और राहूं केम तूदग्रम परिरुम Georgi करेंगा। तब देख लेते हैं दिश्ची ग्राषी में मईमा में ग्रहों के प्रवाव किस रहेंगी। आपकी रासी में सूरे कर्म भाव के सौंणी होकर अधरा मईं तक रोग्षेत्रु होंमें अपने विक्रमंगर कुदासी में दोचर करें से जातक तो कभी दाव और कभी हने के संभावन दनी रहेगी वह साइब वंकार्यों में सत्रों द्वारा बादा उत्तमी की जाएगी करते समय गुप्त सत्रों को ध्यान में रखते हुई ही बात कार व्यवार के जाएग ताकि यसे अवसर ही ना बन सके की सत्रों नुकसान पहुंचा सके साउधानी ही एक मौत रहानी से रचने का उपाय है रास्ता है अगर अपनी गुप्त बातें बताना आपके लिए ऐसा ही होगा जैसे आप ये मुझे बार बताएग अगर ध्यान रखें दोस्तों मैं इस महा से एक सिरी चालू कर रहा हूं जिसमें आपको बहुती बढ़िया लाइफ चेंजिंग सिप्टिंग मिलेगी तो सुरू करते हैं आज अभी हम जिस अवस्था में हैं उसके लिए आप और हम ही जुम्मेदार हैं और ये अवस्था हमारी प्राथनाओं का ही फल है और इस अवस्था को हम प्राथना से ही बदल सकते हैं और इस जीवन में सभी को प्राथना से ही मिलाएग दोस्तों जिं मानो, अपनी संतती को जन्म देकर, उसकी ब्रद्धी की प्राथना परमात्मा से करता चला आ रहा है, और उसकी अगली प्यूरी वास्तों में उससे आगे जा रही है, लेकिन फिर भी वह और संतुष्च रहता है, कभी भी परमात्मा का धन्यवाद नहीं करता है, जो उसके प तो ठीक नहीं जहां तक कि वो परमात्मा को भी गलत सिद्ध करता रहता है। आप अभीत जी सवस्था में उसके लिए आपी जुम्मेदार है। परमात्मा ने आपको प्रगति उन्नती के लिए ही इस प्रत्वी पर लाया है। और इस जीवन के चक्र को चलाने के लिए आपको पांच महत्पुन अंग दियें। वो हैं सरीर, मन, माइंड और आत्मा और पांचवे फिक्टर है। स्वयम वो परमात्मा ही। इस अंसार का तान में बिठाकर ही इन चारों का बेलेंस करके ही आपको आगे बढ़ना है। और उस पांच महें फिक्टर परमात्मा को पाना है। लेकिन आप इन चारों का बेलेंस नहीं बनाकर कभी मन की सुनकर कार करते हैं और असफ़ल होते हैं। कभी mind की सुनकर कार करते हैं और असफल होते हैं और परेसान होते हैं जब तक चोथा factor आत्मा missing तब तक जीवन चक्र की धूरी पूरी नहीं होगी उसे कार में सफलता और आनन्द की प्राप्ति नहीं होगी क्योंकि आनन्द स्वम पाँच ओफिक्टर परमात्मा ही है इस्वर ने अपना इस्वर मानों के लिए बनाया लेकिन मानों ने कभी उसे जाना नहीं और वह उसे बलात हासिल करना चाहता है फलस्वर वह भठकता रहता है और उसे वह एस्वर की प्राप्ति नहीं होती है जो उसी के लिए बनाया गया है जबकि परमात्मा प्रेम के बस में यदी परमात्मा से प्रेम से पाथना करते हुए आप सरवस्वजी मांग ले तो वह मना नहीं करते हैं जैसे पिता की संपत्ती पुत्र को ही मिलती है, लेकिन पुत्र के अंदर प्रेम का अभाव होने से विश्वास नहीं होता और वो पिता के विरुद्ध जाकर संपत्ते लड़कर हासिल करने की सूचता है। लड़कर भी कोई अधिकार मिलता है वो तो प्रेम वस मिल ही जाता है और प्रेम के अभाव में सारे फिसले गलत करता रहता है और प्रेम और अधिकार से वंचित रहता है ये कितनी बड़ी बात है कि यदि परमात्मा से प्राथना में आप सर्वस्व भी मांग ले तो वो मना नहीं करते वो सिर्फ तधास्तू ही कहते हैं लेकिन ना हमारे पास ग्यान है ना प्रेम है तो प्राथना कैसे निकलेगी सही प्राथना कैसे उठेगी हमें प्राथना करना ही नहीं आती है इसलिए जितना ग्यान है उसी के अनुसार प्राथना निकल रही है और उसके पूरी ह होने पर परेसान हो रहा है वो तो में को राजी है उसने तो बे दिया है आपको पाने की देदी कुरा सी कर आप का ही बस आपको लेने का तरीका आना चाहिए जिसने भी यह तरीक जो ले उस सरल वेक्ति को आज लाखो करो और वो रुपे कहां से आ रहा है पता ही नहीं चलता है उसे कोई efforts नहीं करने पड़ते हैं और उसके पास बेहसाब अर्थात अनन्त से अनन्त आ रहा है बोड दूसरा कठोर वेक्ति दिन राद लगा रहता है दो जून के रोटी कमाने के लिए ये क्या है ऐसा क्यों हो रहा है जरूर मेसिंग लिंग है उसके पास वो समझ नहीं है जो पेसे को आकर्सित कर सके उसके पास वो magnetic power नहीं है जो एसवर को आकर्सित कर सके एक बार लोहा मेगनेट से घिसकर मेगनेट हो जाए एक बार वेक्ति इसवर से घिसकर मेगनेट हो जाए याने इसवर हो जाए तो आपके अंदर भी वो मेगनेटिक पावर इस्वरे तत्व आ जाएगा और इस्वर्ड आपका हो जायेगा इस्वर्ड आपकी तरफ फिammि चला आएगा पर उसकी लिए भी प्राथना करना होगी पर क्या आप सही प्राथना कर रहे हो प्राथना क्या है और प्राथना किसे की जाती है इसे हम जून के रासी फल में जानेंगे गुरू प्रश्चिक रासी में लग नवाव में रहेंगे जो कि आपकी रासी में धन्भा अधार गुरु आपके लिए उत्तम भर्पदान करने वाले हैं, अधार शोने पे स्वागा जिसाकार भी करने वाले हैं, अधार गुरु नहीं सोकर आपको जन्वान, तार विपार में जन्लाब, तसिद्ध, चतुर, घुद्धीमान, अच्छा वक्ता, लीदर, दूर, न्न दरशरों के मनजगारं मनाने वाले हैं, गुरु नहीं आपकी लशा मपील पंचने सोकर दे जातक धार्मी, विद्वान, तसिद्ध होकर, सरकार से सम्वनित होता है। जो जातक जोति, स्पीचर, वक्ता, लेखर कभी आजी सम्वनित कार्यों से जुड़े हैं। यह उनका उत्तम अफसर रहेगा। उनका मान सम्मान बढ़ेगा। जातक का स्वास्त उत्तम रहेगा। आपके सोहाव एवं रिक्तित में निखार आएगा। परस्नेलिटी अखर तेजवार उन्मत रहेगी। चहरे का तेज गवावसाली आकर्सक रहेगा। सद यहों में बद्धी होगी। आदर सम्मान बढ़ेगा। आप अपने परिष्रम से धन अर्धित करने वाले होंगे। संतान के सिच्छा गवं, स्वयंगे सिच्छा गवसर बनेंगे। इस अर्धी में चाहता की विद्वान, उसागवद्धी, दार्सनिक, चतु, चाला रहेगा। वस्चिक रासी के कारत बरफ गुरू एवं चंद्र करते हैं। आपके नहीं में गुरू धंभाव एवं तल्चंभाव जैसे सुग भाव के स्वामियों कर बहुत सुग फन्पदान कर रहें। पुद्धी, चंद्र नवं भागव एवं सूर्य के सम्कर्म एवं राज भाव के स्वामियों कर राज यूग कारत है। अतव जब शूर एवं चंद्र लजनम में आएंगे राज यूग कारतिस्टिकी बनाएंगे। चंद्र गुरू के साथ गज के स्रीयोग बनाएंगे, जो आपकी जन्मान के कुंदली के अमज़ार आपको उत्तम लाब देंगे, दिनांक 18, 19, 20 माई को चंद्र एवं गुरू के साथ लगन में गज के स्रीयोग बनाएंगे, अतर इस दिन का लाब उठाएं, पुछ नहीं त तो आपने कारे के पती उस्ता ही ठरहें, हर कारी को हर स्यवं अछुसिस से करें तो उसके परिणाम दि क्रिश की हरaking ऑफ उठाई से भरे लिया आएंगे, यही छोटे छोटे पर लिया चंद्र इकारे, बढ़ा रूप लेका आपको विराज से मिलाएंगे वे दिहार्दियों के लिए गुरु और बुद्ध की इस्तिती विद्यागे चित्र में सिख्षा प्रेनिंग का सिख्षन के अच्छे अफसर बना रही है इस महा जो भी परिच्छा देंगे इसमें अच्छे बरिणाम राप्त होंगे दोस्तों आपके रासे में सुख 10 मही तक मीन रासी में तंचम भाव में रहने से जातक को पसिद्ध सुखी धनवान बना रहे हैं अतों इस सब्दी में आपको अपने किये गए कार्यों में पसिद्धी सुख एवन धनकी परिप्त होगी वहीं सुख्र वयस होने से संतान संब्दी परिशानी सिच्छा में करनी संतान के कारण धनवाय हो सकता है वहीं सुख्र दस में कराद रोग या उसतु के राव में में सरासी में रहे हैं अतों सब्द में जब छटे राव में होते हैं तो पत्मी को रोजी एरों दामपत जीवन परहसानी दे सकते हैं। वहीं सुक्र वहयस होने से जातक तो इसादू, बोधी, करिस्त्री के मौन में फसा सकते हैं। पतर इस अभ्धि को ध्यान में रखें। ये समय आता तक कोई दिनों का ही है। लेकिन जिन्दे की भड़ता दुप दे सकता है। पतर सादान रहें। अपने भाव, विचार, वाणी, क्रियाओं पर ध्यान रखतर कारें। विएसे, यहां पर सूत्र दुर स्थाम के स्वामी हने से, एवं दुर स्थाम पर रिठने से, विप्रित राज्योग गन रहा हने से, नोकरी में लाग, रोग, एवं सत्रों का समझ करेंगे। लेकिन यह जनमां के कुंड़नी में ग्रहों की इस्तिती एबं आपके कर्मों कर मिरभर करता है सनी धनुरासी में धन गाव में पूरे महा रहेंगे सनी यहाँ परा कर्मेश होने से यह सुब इस्तिती नहीं है लेकिन सनी सुखेश होकर जातक को माता की लिए से धन लाग पेत्रक संपत्ति का लाग गुद्या अर्जन में सहियों में रूम सफलता दिलाएंगे जातक अपने काम सक्री होकर चत्रवाई से पून करते हुए तो सिद्ध होगा रूम धन की प्राप्ती करेगा लेकिन पारिवारिक माहव कुछ कटूता पून रह सकता है आपकी कुम्ली में लग्मति स्वामी मंगल सब्तम्भाव में होने से जातक के लिए वर्तमान में यह इस्तित्ति लावकारी होग और दामपर्त्य जीवन प्रेम मैं रहेगा आपका वैवार अच्छा होने से व्यकार में लाव काथ होगा लेकिन बंगन सब्तम्भाव पर होने से जामपर्त्य जीवन में प्रेशानी आईगी स्व्यम भी बिमार हो सकते हैं तो पतमी भी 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 बिमार हो सकती है लेकिन राहु की दिश्टी धन भाव पर एगम गय भाव पर हुए से सुख में कमीत हो सकती है, धुमी राहना भी दिवाज होता धड़ी भी हो सकते हैं, अकव सावधान रहें, बच्चो एगम विध्याति के लिए भी जमा अच्छा रहेगा, लेकिन फूरिय चंद्र राहु के दूपे कारण मैं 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 महा में बिनाव 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23 तालिकों का धियान रखें, स्वास्ट का धियान रखें, वाहन चलाते समीं धियान रखें, अथा रोस्तों, रस्चिक रासी वालों का मैं का समय सुख खर लाइका रहना के करना अब आपके हाथ में, जोग तो ब करना आप ले सकते हैं, खुस खबरी यहाए कि आप अपनी कुंडली विश्टेशन फ्री में पास अपते हैं, करना क्या है आपको जो भी जातक अपनी कुंडली वनवाना और सुक्ष्म विश्टेशन करवाना चाहता है, वो मेरे चेनल को सब्सक्राइब करके, अपना के अंदर वाटसप पर ही मिल जाएगा, और दूसरी खुस खबरी यहाए कि जो भी जातक मुझसे बात करना चाहते हैं, विश्टेशन नो वज़े से बारा वज़े तक मुझसे बात कर सकते हैं, और अपनी कुंडली के बारे में या समस्या के बारे में नियराकरण प्राप कर सकते हैं, दोस्तों इसके अलावा जातक अपनी और उन्नती जल्दी चाहता है, तो इन उपायों के साथ साथ यो प्राणायाम, ध्यान नियम का पालन और नियमन अपनी दिन चरिया में सामील कर लेना चाहिए, सिर्फ 15 मेनिट का नियमत ध्यान आपको दुगनी गती से पार्सिक वीडियो देखें, ब्रत के महत्म को जानने के लिए मेरी वीडियो ब्रत का महत्म अवस्त देखें, यदि आप बहुत कुछ उपाय कर चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल रही है, तो आप अपनी कुनली का विसलेशन करवाएं, जुरू आपकी कुनली में इस करवा कर उन ग्रहों से सम्मंदित उपाय करके उन्हें पावर्फुल किया जा सकता है, और उनके सुब भलों की प्राप्ति की जा सकती, एवं अपने जीवन की वास्त्विक सफलता का आनन ले सकते हैं, अतर अपनी कुनली का विसलेशन करवाएं, और अपने आप और अपन पसंद कर रहा हैं, पर लाइक एवं सबस्क्राइब नहीं कर रहे हैं, मेरे चैनल पर व्यूज चौदा लाग से जादा हैं, पर सबस्क्राइबर पत्चीस हजार ही हैं, इस इस नाट फेर, दोस्तों हम आपके लिए वार्चिक एवं मासिक, रासी भविस्यफल, एवं उनक इतना तो आप करें सकते हैं, दोस्तों जोतिस एवं अपनी रासी के वारे में विस्तार से जानने के लिए अब मेरी वेवसाइट पर जाकर मेरे सभी यूटूब चैनल, ब्लागर, फेस्बूक, ट्विटर एकाउंट में जाकर अपना ज्यान सम्रद्ध कर सकते हैं, वेवस से जोतिस के हल, फेस्बूक अकाउंट है संभूद्याल सुर्या, ट्विटर अकाउंट है संभूद्याल सुर्या, इमेल आईडी है सुर्यदायाल गुरूव 626888gmail.com, थेंक्यू फॉर विंग इन माय लाइप, धन्यवात, स्वास्त संबंदी किसी भी प्रकार की सला के ल सर्व हरवल प्राडक्ट वेलनेस सेंटर यस्वन प्लाजा इंदोर। करना है और क्या नहीं तो आपकी कुन्यती डवल हो जाएगी, अथा कुन्दली वनवाने और कुन्दली विचलेशन करने के लिए संपर्क करें, अथा इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि मेरी अन्यवात वीडियो आपको अधार सेर भी करें, ताकि आपके सेर करने से आपका फ्रीचित भी लश्मी करपा से लावन वित हो सकेगा, और आपको दुआ देगा, जिससे आपको डवल पन की प्रप्ती होगी, कोई क्वेरी हो तो कमेंट्स करें, या इंगल करें, या वाट्सप करें, हमारे मोबाइल और वाट्सप नमबर है, 750-900-476, और इमेल आइडी नमबर है, सूरितायान गुरू6268-gmail.com, भन्ने वाद तोस्ता, क्वेरी होगी, क्वेरी नमबर है, सूरितायान गुरू7-gmail.com, भन्ने वाट्स, या देगा, या वाट्स, या दुआ रवल जागवाईल, या वाट्स, अवार्स.